तो बहुत दिन हो गए दोस्तों EUROPA PRO को हुए, लेकिन अभी तक भी इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाई मैंने। आप लोग सब सोच रहे थे कि आ, क्यों नहीं मैं वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन आप खुद सोच के देखो यार, अभी तक क्या आपने कोई भी वीडियो देखी है इस शो की जिसने कि प्रॉपरली इसका रिव्यू कराओ, एक एक बॉडी बिल्डर को डीपली कंपेयर कराओ? बड़े बड़े चैनल्स हैं सारे के सारे, लेकिन नहीं हो सकता क्योंकि फ़ोटोज़ ही अवेलेबल नहीं थी। और ख़राब वीडियो में इस वीडियो को देख करके क्या मैं कंपैरिजन कर सकता था कि कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, किसको ऊपर किसको नीचे रहना चाहिए था? नहीं। और इसीलिए मैं वेट कर रहा था कि एनपीसी न्यूज़ ऑनलाइन इसकी फ़ोटोज़ इशू करें, जो कि उनका हमेशा का काम है, क्योंकि वो हमेशा ऑफिशियल इसकी फ़ोटोज़ लाती है, चाहे कोई भी शो हो। अभी भी इस वीडियो के टाइम पे जब मैं इसको बना रहा हूँ, फ़ोटोज़ अपलोड नहीं हुई है। और ये बड़ी मुश्किल से जेम्स हॉलिंगसेड ने क्योंकि अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करी थी, अभी भी वीडियो के अंदर से स्क्रीनशॉट है और ये इतनी अच्छी वीडियो है, फोर के में वीडियो है, इस वजह से इसकी फ़ोटोज़ लेना मुझे अब गलत नहीं लगता। और I think इसके ऊपर, इसके बिहाफ पर मैं पूरी वीडियो जो है आ, इसका मैं ब्रेक डाउन करने वाला हूँ और बताऊंगा। हम लोग देखेंगे कि कौन इसमें जीत रहा है, कौन इसमें हार रहा है, किसको कहाँ होना चाहिए। लेकिन यार अगर ऐसे ही प्रॉब्लम चलती रही ना, मुझे लगता है कि ओलंपिया वाले दिन भी अगर इन्होंने ऐसा करा कि चार चार दिन बाद फ़ोटोज़ निकाल रहे हैं, तो सोचो सारा का सारा मज़ा ही ख़राब कर देंगे। हालांकि उस टाइम पे वीडियो तो बना करके डाल दूंगा एक अपडेट देने के लिए कि हाँ भाई ये इंसान मिस्टर ओलंपिया बन गया, लेकिन क्या होगा जब मुझे डीप एक एनालिसिस करना होगा या किसी भी यूट्यूबर को करना होगा, वो पॉसिबल नहीं हो सकता। वो तब भी होगा जब आपके पास हाई डेफिनेशन, हाई क्लैरिटी की पिक्चर्स मौजूद हो। तो I think ये चीज़ एक कम्प्लीटली अनप्रोफेशनलिज्म है जो कि एनपीसी न्यूज़ ऑनलाइन ने दिखाना शुरू कर दिया है पिछले कुछ तीन चार शोज़ से। फिलहाल हम इस वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। और दोस्तों कैसे हैं आप सब, मेरा नाम है विरल, आप देख रहे हैं ALLABOUTOLYMPIA YouTube channel. आगे बढ़ते हैं और एक ब्रेक डाउन करते हैं हम लोग EUROPA PRO शो का। इन चार फिजिक्स को हम टॉप फोर को इनफैक्ट कंपेयर करेंगे आपस में, किसको कहाँ रहना चाहिए था। सबसे पहले तो रिजल्ट्स देख लेते हैं, हालांकि सबको पता ही है, लेकिन मेरा भी कुछ फ़र्ज़ बनता है और इसीलिए नंबर वन पे इसमें आए जेम्स हॉलिंगसेड। अभी कई सारे लोग मुझे बोलने वाले हैं कि यार मैंने तो उनको फिफ्थ नंबर पे प्रिडिक्ट किया था, ये तो फर्स्ट आ गई। मैंने यार लेकिन ऐसा कब बोला था?
अरे नहीं, आपने कहा था, आपने कहा था उस दिन जब आप नाव में थे तब आपने कहा था, बोला था ना मालिक? बेचारे भूल गए होंगे, टेंशन बहुत है ना।
एक्चुअली जेम्स को देखते हुए बात मैंने बोली ज़रूर थी, लेकिन किस बिहाफ पे, पिछले कॉम्पिटिशन्स को देखते हुए कि मैंने बताया कि इनसे सारे बेहतर ये बॉडी बिल्डर्स थे जिनको कि इन्होंने हराया। यहाँ पर इसके बाद सेकंड नंबर पर आते हैं ल्यूकास, थर्ड पर आते हैं राफेल ब्रांडियो, फोर्थ पर आए रीगन ग्राइम्स। पांचवें नंबर की बात करूँ तो सैमसन दौदा ने यहाँ पर अपनी जगह बनाई। तो शो की हाईलाइट थी कि जेम्स ने आकर के ल्यूक सैंडो को ट्रिब्यूट दिया, उनकी एक टी शर्ट लेकर के आए थे वो शो में और उन्हीं की तरह पोज भी करा इनिशियली, जैसे स्टेज पे वो ट्राइसेप वाला पोज करते हैं। तो बहुत ही बहुत ही सुंदर, मैं बात बोलूँगा, सुंदर ही बोलूँगा इसको मैं, क्योंकि ये एक ब्यूटीफुल चीज़ हुई है देखा जाए अपने आप में। ल्यूक को एक ट्रिब्यूट दिया गया, तो बहुत ही अच्छा लगा ये चीज़ देख करके। और जेम्स ने यहाँ पर जो प्रेजेंटेशन दी ओवरऑल, उस चीज़ से I think उन्होंने बहुत लोगों को अपने फेवर में कर लिया, इंक्लूडिंग शायद जजेस भी। जेम्स हॉलिंगसेड ने ये परफॉर्मेंस दी जिसके लिए एक बिग थम्स अप उनको जाता है। यहाँ पर हम लोग बात करें इनकी अगर बॉडी की, तो जेम्स की बॉडी सबसे पहले ऐसी है जो कि बहुत स्ट्राइटेड नहीं है सामने से अगर आप देखोगे तो। अब एक बार इन चारों का हम फिजिक कंपैरिजन कर लेते हैं, एक साथ ये लोग खड़े हुए हैं, फोटोज़ क्लियर है, तो कंपैरिजन डेफिनेटली बनता है कि इसको कहाँ पर रहना चाहिए। तो एक क्वार्टर टर्न है, इनके अंदर आप देख पाओगे रिलैक्स पोज में ल्यूकास ज़्यादा आपको डेंस, ज़्यादा फाइबर वाली उनकी फिजिक दिखेगी फ्रंट से as compare to James. James front से डोमिनेट नहीं कर रहे, इनफैक्ट ब्लोटेड ब्लोटेड से लग रहे हैं अगर मैं बोलूँ तो। लेकिन इस वाले शो को देख करके सही में ऐसा लगा कि जो एक लाइन है ना कि शोज़ जीते जाते हैं बैक से, वो बात सच होती हुई यहाँ पर नज़र आई, क्योंकि जहाँ जेम्स हॉलिंगसेड फ्रंट से स्ट्राइटेड नहीं थे, वहीं बैक सबसे ज़्यादा स्ट्राइटेड उन्हीं की थी। स्पेशली बैक डबल बाइसेप सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव उन्हीं का था और शायद इसी वजह से बहुत लोगों की निगाह उनके ऊपर पड़ी। और इसमें राफेल ब्रांडो भी डेफिनेटली बहुत हार्ड और बहुत सही दिख रहे हैं प्रपोर्शन वाइज। अब ये सेकंड क्वार्टर टर्न की अगर हम बात करें तो इसके अंदर एक्चुअली साइड की थिकनेस दिखानी होती है, तो यहाँ पर साइड क्वार्ट्स का मास एक तरह से दिखाया जाता है, चेस्ट कितनी फूल रही है, उसमें स्ट्राइशन कैसे दिख रहे हैं, शोल्डर्स कितने ज़्यादा गोल दिख रहे हैं और एब्स का पोर्शन कितना सेपरेटेड है, हर चीज़ देखी जाती है। और इसके हिसाब से अगर परफेक्ट फिजिक चुनूँ, मुझे राफेल ब्रांडो सबसे अच्छे लग रहे हैं। लेकिन यहाँ पर ये बॉडी बिल्डिंग कॉन्टेस्ट तो जजेस ज़्यादा देखेंगे और थिकनेस को और ज़्यादा राउंड राउंड जो बड़ा होगा ना, भले उसमें सेपरेशन उतना ना दिखे, बट राउंड बॉडी बिल्डर को उसमें ज़्यादा थिक बॉडी बिल्डर को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। और मेरे हिसाब से फिर उसके बाद सेकंड नंबर यहाँ पर लगता है इस शो के विनर जेम्स हॉलिंगसेड का, क्योंकि उनके साइड क्वार्ट्स में आप मांस देखो कितना ज़्यादा है, बैलेंस में आ रहे हैं वो अपर बॉडी के साथ में, और चेस्ट डेफिनेटली उनके काफ़ी अच्छे से फूल रही है। और यही एक पूरा का पूरा सब्जेक्टिव स्पोर्ट बॉडी बिल्डिंग का बन जाता है। जजेस क्या देखना चाहते हैं ये इस वक्त उस वक्त उनके मूड पे डिपेंड करता है। अगर मैं इस फोटो को जूम इन करूँ, आपको पता लगेगा कि जो जेम्स हैं उनकी चेस्ट में उतने अच्छे फाइबर्स क्लियर नहीं दिख रहे जितने ज़्यादा ल्यूकास की फिजिक में दिख रहे हैं। ल्यूकास के एब्स ज़्यादा क्लियर दिख रहे हैं, जेम्स के नहीं दिखेंगे। लेकिन यहाँ पर अगर लेग्स की थिकनेस की बात करूँ, लेग्स का साइज साइड से ज़्यादा जो क्वार्ट्स हैं वो जेम्स के ज़्यादा बड़े हैं। तो यहाँ पर जजेस देखना क्या चाहते हैं ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। और आजकल जिस तरह से बॉडी बिल्डिंग शोज कंडक्ट कराए जा रहे हैं ना, मेरे हिसाब से जजेस यहाँ पर ज़रूर जेम्स को प्रेफरेंस देंगे, ना कि ल्यूकास को। यहाँ पर अगर हम चले इसके बाद एक और क्वार्टर टर्न जो कि है बैक का, और बैक के पोज में, बैक रिलैक्स में ल्यूकास फेड पड़ गए एक तरह से। जेम्स हॉलिंगसेड के पास में अच्छे लैट्स नहीं है तो उस वजह से वो नहीं उतने दिख पा रहे, लेकिन हाँ उनके जो ट्रैप्स के अंदर फाइबर आते हैं शायद वो चीज़ सबसे ज़्यादा भारी पड़ रही है सब लोगों पर। अगेन हम देखेंगे कि यहाँ पर रीगन ग्राइम्स के सबसे पहली जो नज़र जाती है वो उनके हैमस्ट्रिंग्स पर जाती है और उनके ग्लूट्स पर जाती है। हैमस्ट्रिंग्स पर ख़ास तौर से जो इतना ज़्यादा सेपरेटेड है कि किसी के भी इस तरीके की तो नहीं है, और रीगन की बैक भी बहुत अच्छे से डोमिनेट करती है, ये भी हमने देखा हुआ है। तो बैक पोजेज में अगर रीगन पे एक बार नज़र लग गई ना, जम गई एक बार, तो फिर वो हटेगी नहीं। और इसके अंदर हम क्लियरली देख सकते हैं कि जो राफेल है उनकी बैक में थिकनेस नहीं है, ये अभी तक भी उन्होंने डेवलप नहीं करी, जबकि पिछले साल आर्नोल्ड में कम्पीट करा था तब भी उनकी फिजिक लगभग ऐसी थी, इसमें भी ऐसी है, कोई इंप्रूवमेंट नहीं है। इनफैक्ट आर्नोल्ड में थोड़े बेहतर ही थे। तो इन्होंने अपनी फिजिक में पिछले दो सालों में, लगभग पौने दो सालों में कोई इंप्रूवमेंट नहीं करा। यहाँ पर अगर बात करी जाए रीगन की, सबको खा गए हैं वो इस पोज में, कोई डाउट नहीं। उनकी बैक में जो थिक थ्री डी नेस निकल के आ रही है ग्लूट्स जिस तरीके से और ख़ास तौर से हैमस्ट्रिंग्स कोई वर्ड नहीं है इन चीज़ों के लिए जो पूरे लाइनअप को यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। यहाँ पर अगर हम देखते हैं जेम्स को, जेम्स की बैक डेफिनेटली बहुत स्ट्राइटेड है, लेकिन लोअर बैक उनकी वैनिश हो जाती है, वहाँ पर मसल्स उतनी अच्छी नहीं है। लेकिन ये स्ट्राइटेड बैक नहीं उनको ये वाला शो जीता है, ऐसा मुझे लगता है, और ख़ासतौर से जिस तरह उन्हें पोज हिट करा है इसका, वो भी हम बाद में बात करेंगे। फिलहाल चलते हैं एक और पोज जो कि दूसरी तरफ से है चेस्ट का। आई थिंक इस वाले पोज में सबसे ज़्यादा अमेजिंग जो लग रहे हैं वो राफेल लग रहे हैं यार, क्या एब्स हैं, कितने डीप एब्स आ रहे हैं उनके। चेस्ट उतने अच्छे से उन्होंने वो टाइट नहीं कर रखे, नहीं तो और ज़्यादा फूल सकती थी। यहाँ पर उसके बाद में सबसे ज़्यादा थिक फिजिक है वो डेफिनेटली जेम्स हॉलिंगसेड की है। चेस्ट भी बहुत अच्छे से फूल रही है, लेग्स का जो साइज़ है बिल्कुल अपर बॉडी से मेल खाता है। और वहीं पर ही जो रीगन है, रीगन की चेस्ट बहुत अच्छी है, लेकिन एब्डोमिनल का पोर्शन उतना अच्छा नहीं दिख रहा। जाहिर है जेम्स से बेहतर है, लेकिन राफेल से बेकार लग रहा है। तो ये हो गया क्वार्टर टर्न। ये हमेशा से आज तक इतिहास उठा के देख लो, बॉडी बिल्डिंग शोज़ में कराते आ रहे हैं, ये चेंज नहीं होते। और इसका पर्पस ही यही होता है कि यार बॉडी की सिमेट्री को देखा जाए, ऊपर नीचे से हर तरफ से बॉडी कितनी थिक थ्री डी राउंड है, जिसकी सबसे ज़्यादा होगी वो जीतेगा। ओवरऑल जजेस यहीं से ही पता लगा लेते हैं कि कौन कितना अच्छा लग रहा है। बाकी जब ये पोज मारते हैं बॉडी बिल्डर तो मसल कैसे फूल के निकलती है वो हमें मैंडेटरी से पता लगेगा। अब चलते हैं मैंडेटरी पोज की तरफ पे। सबसे पहला पोज फ्रंट डबल बाइसेप। अब हम इसमें देख पाएंगे कि इसमें एक अच्छी डोमिनेंस बनाते हुए हमें दिखेंगे राफेल और ल्यूकास, क्योंकि ल्यूकास मैंने बताया फ्रंट से एक बॉडी बिल्डर वाली प्योर उनकी लुक है, हालांकि मिड सेक्शन इंप्रेसिव नहीं है, लेकिन कंडीशन है, क्रॉस स्ट्राइशन वाली बॉडी है, उनकी मसल्स के अंदर एक डेंसिटी दिखती है जो कि दिखनी चाहिए बॉडी बिल्डर में। और यही मैंने बताया ना कि ल्यूकास बहुत कंसिस्टेंट है पिछले एक दो सालों से। यहाँ पर अगर राफेल की बात करी जाए, डेफिनेटली क्लासिक फिजिक लुक है उनके पास में, लेग्स और ज़्यादा अभी बड़े चाहिए साइज़ में, ओवरऑल बॉडी में मास चाहिए, लेकिन अभी जो प्रपोर्शंस है वो एकदम परफेक्ट है और इस वजह से बहुत इंप्रेसिव इस वाले पोस्ट को हिट करते हुए नज़र आ रहे हैं। यही बात करी जाए अगर जेम्स हॉलिंगसेड की जो विनर है इस शो के, उनके अंदर सेपरेशन की कमी दिखेगी, उनके बाइसेप्स में साइज़ भी उतना नहीं है, लेट्स मैंने बताया छोटे हैं, और जो लेग्स हैं उनमें भी सेपरेशन की कमी है। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो क्वाड्स हैं जेम्स के वो लेंथ में उतने ज़्यादा नहीं है, यानी कि बोन की लेंथ ही उतनी लंबी नहीं है, इस वजह से क्वाड्स बहुत छोटे हैं। और यही एक ठीक उल्टा हमें दिखेगा उनके नेक्स्ट खड़े हुए बॉडी बिल्डर यानी रीगन ग्राइम्स, इनके कि क्वाड्स वो लेंथ में ज़्यादा है। और रीगन के पास में यही एक प्रॉब्लम आ जाती है कि रीगन ग्राइम्स के पास में साइज़ उतना नहीं है। कंडीशन मैं बोलूँगा कि इस वाले शो में बेहतर आए हैं दूसरे सब शोज़ से, लेकिन थिकनेस ग्रेनीनेस नहीं है, एक बॉडी बिल्डर वाली डेंसिटी नहीं है। फ्रंट से अच्छे नहीं लगते उतना ज़्यादा कभी भी रीगन ग्राइम्स, क्योंकि वो लेट्स उनको सपोर्ट नहीं करते और लेग्स उनको सपोर्ट नहीं करते, यहाँ पर मात खा जाते हैं। अगेन हम अगर लेग्स में देखें इन चारों को तो सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव ल्यूकास लगेंगे। और ओवरऑल अगर इस पोज की बात करी जाए तो मेरे हिसाब से ल्यूकास या राफेल को ऊपर रहना चाहिए। पर्सनली मैं राफेल की लुक को ज़्यादा प्रायोरिटी दूंगा, पर हो सकता है कि जजेस यहाँ पर क्योंकि बॉडी बिल्डिंग शो जज कर रहे हैं तो शायद ल्यूकास औसला को टॉप पे रखें। इसके बाद हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट पोज पे चलते हैं। इस पोज में आई थिंक यार राफेल कमाल कर रहे हैं, हालांकि हो सकता है कि जजेस इसके अंदर ल्यूकास को या फिर जेम्स को देखें, क्योंकि उनके पास थिकनेस साइज़ ज़्यादा है, लेकिन रेफेल ज़्यादा बेहतर है। और ल्यूकास के पास में भी लैट्स सही है, लेकिन उनकी वेस्ट थोड़ी सी ज़्यादा वाइड है। जेम्स के वहीं लैट्स उतने बड़े नहीं है। रीगन भी इसको बढ़िया तरीके से हिट कर रहे हैं, बट वो ये कि फ्रंट से लेग्स उनका साथ नहीं दे रहे इस पोज के अंदर। लेकिन सबसे बेस्ट फ्रंट लेट स्प्रेड अगर मैं बोलूँ तो इसमें मुझे लगेगा राफेल ब्रैंडियो का, क्योंकि वो एक्चुअली में वो जो क्लासिक फिजिक लुक है वो देते हुए नज़र आ रहे हैं। लेट्स बहुत बढ़िया खुल रहे हैं, लेग्स का सेपरेशन बहुत अच्छा है, ओवरऑल बॉडी ना बहुत टाइट टाइट परफेक्टली पीक हुई दिख रही है। और ये देख लो जजेस ने एक्चुअली में इनको स्विच भी कर दिया, राफेल को बीच में ले आए और जेम्स को कोने में रख दिया, तो इसका मतलब ये पोज उनको भी पसंद आया। तो हाँ, फर्स्ट पे आई थिंक राफेल हो गए, सेकंड पर ल्यूकास हो गए, थर्ड पर फिर रीगन को होना चाहिए और फोर्थ पर जेम्स रहने चाहिए। तो अब साइड चेस्ट की ओर बढ़ते हैं और यहाँ पर आप देखोगे ग्लूट्स चमकाते हुए नज़र आ रहे हैं रीगन ग्राइम्स, जो कि उनकी खासियत है, और हैमस्ट्रिंग्स, ओहो, साथ ही साथ रेफेल के हैमस्ट्रिंग्स को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। इसके अंदर अगर कोई अच्छे तरीके से शाइन होते हुए एथलीट लग रहे हैं आ, तो मैं बोलूँगा कि राफेल इसमें मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लग रहे हैं। एक्चुअली आप देखो इन चारों ही एथलीट्स को, ये ना बहुत पीछे नहीं है एक दूसरे से। मैंने जैसे कि आपको बताया भी था, अगर मान लो उनके सामने बिग रैमी खड़े होते, अगर फॉर्चुनेटली वो कम्पीट कर रहे होते, वो फिर अलग ही थे, किसी और ही लेवल पे उनका कंपैरिजन होता ही नहीं इन सबसे। इन सब का है आपस में, और ये बहुत कंफ्यूजिंग है कि कौन किस पोज़ को जीत रहा है। इनफैक्ट इस पोज़ में सबसे ज़्यादा सरप्राइज़ मुझे करते हुए नज़र आ रहे रीगन ग्राइम्स, बिकॉज उनकी जो, जो दूसरा पैक है जो कि उन्होंने रिलैक्स छोड़ा हुआ है, वो आम तौर पे क्लियर नहीं दिखता है, और उनकी जो लोअर चेस्ट है वो अक्सर फेड पड़ जाती है। अभी भी उतना ज़्यादा अच्छी नहीं है, उतनी डेंस नहीं है, जैसे कि अगर आप कंपेयर कर लो राफेल की लोअर चेस्ट से जो कि उन्होंने लूज़ छोड़ी हुई है, कितनी ज़्यादा भारी है नीचे से। तो रीगन की वो चीज़ हमेशा से वीक रही है, लेकिन इस पोज में इनफैक्ट इस कॉम्पिटिशन में वो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, पहले से बहुत बेहतर है हर एक जगह पर, तो इसलिए वो अच्छे से इसको हिट करे और चेस्ट बहुत अच्छे से स्क्वीज़ करी हुई है रीगन ग्राइम्स ने। खैर इस वाले पोज को मैं राफेल को देना चाहता हूँ, लेकिन यार बहुत अजीब चीज़ जो मैं इसमें अब होते हुए देख रहा हूँ वो ये, और आप भी देखोगे कि इन्होंने जैसे ही स्विच करा है जेम्स को वहाँ पर कोने में रख दिया। जेम्स हॉलिंगसेड के आप चेस्ट और शोल्डर्स पे क्या देखोगे, सबसे ज़्यादा लाइट पड़ रही है, शाइन कर रहे हैं उनके वो। और ये कितनी ख़राब चीज़ है कि वो उस चीज़ को दिखाई नहीं सकती जो दिखाना चाहिए था, यानी मसल्स का सेपरेशन, मस्कुलैरिटी, क्योंकि अब वो बिल्कुल एकदम लाइट उनके सामने पड़ रही है। इसका मतलब जो बीच में आ रहा है, सेंटर में जो बॉडी बिल्डर आके खड़ा हो रहा है, वो बहुत अच्छा आपको लगेगा, और जो लेफ्ट साइड में खड़ा हुआ बॉडी बिल्डर उस पर आपको ज़्यादा लाइट गिरती हुई दिखेगी। इसका मतलब लाइटिंग इतना ज़्यादा डिफरेंस दे रही है, हर जगह पर एक जैसी लाइटिंग नहीं है। और ये शो फिर भी बेहतर है दूसरे शोज़ की लाइटिंग के मुकाबले, लेकिन उतना अच्छा नहीं है कि बहुत परफेक्ट यहाँ पर लाइटिंग कंडीशन। और आईएफबीबी पे अभी ये हर कोई सवाल उठा रहा है कि यार लाइटिंग सही कर दो, प्लीज़ कर दो, लेकिन ये लोग पता नहीं क्या सोच रहे हैं, किस तरह से कर रहे हैं। और एक ये देखो फेयर कंपैरिजन नहीं हो पा रहा है इन एथलीट्स के बीच में।
जजेस भी वहाँ पर बैठ के थोड़ा कंफ्यूज ज़रूर हुए होंगे कि बीच में आने वाला सेंटर वाला बॉडी बिल्डर तो अच्छा लग रहा है, साइड वाला एकदम शाइन कर रहा है। ये शोज़ परफेक्टली तरीके से परफेक्ट कंडीशंस में नहीं कराए जा रहे, जो कि एक ख़राब चीज़ है और मैं बोलूँगा काफ़ी ख़राब चीज़ है, क्योंकि ये प्रोफेशनल शोज़ है, एमेच्योर शोज़ नहीं है। यहाँ पर मेरे हिसाब से फिर इस पोज को इस अकॉर्डिंग इस तरीके से जीतना चाहिए राफेल ब्रैंडियो को, क्योंकि वो ज़्यादा फूल के नज़र आ रहे हैं और पैक्स, शोल्डर्स, चेस्ट बहुत ज़्यादा फूल रही है और हर तरीके से सेपरेशन उनमें ज़्यादा मुझे बेहतर लग रहा है। इसके बाद नेक्स्ट पोस्ट पे चलते हैं बैक डबल बाइसेप। अब देखो बैक डबल के अंदर सेंटर स्पॉट पे इस वक्त रेफेल खड़े हैं, इसलिए उनकी बैक बहुत अच्छी लग रही है। और यही अगर हम जेम्स को यहाँ पर खड़ा कर दें, इससे पहले वाले एक पोजिंग कंपैरिजन में वो सेंटर में ही खड़े थे, तो उनकी बैक मतलब बिल्कुल ही एक नेक्स्ट लेवल पे लग रही थी। तो यही मैं बोल रहा हूँ, अलग अलग जगह पे खड़े होने का फ़र्क पड़ रहा है, लाइटिंग क्योंकि डिफरेंट है, लेकिन कोई बात नहीं, अब यहाँ पर जो है जैसा है वैसे ही रहेगा। रीगन की बैक लेकिन अगर हम देखें, मैंने बताया था कि सबसे ज़्यादा डेंस हैवी बैक इन्हीं की है पीछे से, तो एक्चुअली में रीगन उतने इंप्रेसिव नहीं लग रहे होंगे क्योंकि वो राइट हैंड साइड में खड़े हैं, बट अगर उनको भी सेंटर स्पॉट पे ला के खड़ा कर दिया जाए, मेरे हिसाब से फिर रीगन ग्राइम्स बहुत ही इंप्रेसिव लगेंगे, उनकी बैक में एक डेप्थ है। तो ये वाला पोज किसको जिताना चाहिए, अगेन डिपेंड करता है कि जजेस में क्या देखना चाहते हैं, क्या वो ज़्यादा स्ट्राइशंस देखना चाहते हैं तो फिर जेम्स हॉलिंगसेड के लिए जाना चाहिए, क्योंकि वो वो मैं बोलूँगा एक तरह से चीट कर रहे हैं। अब चीट क्या कर रहे हैं, एक तरह से ज़्यादा दिमाग लगा रहे हैं, जो कि फिल हीथ भी लगाते हैं बैक डबल बाइसेप में, कि अपनी बैक को ज़्यादा बैंड कर लेते हैं, जिससे कि वो डेप्थ उनकी और ज़्यादा दिखनी शुरू हो जाती है। और वो हम कहते हैं यार थ्री डी बैक फिल हीथ जैसी तो किसी की नहीं हो सकती, तो वो इसी कारण से दिखती है। हालांकि मैं आपको बता रहा हूँ जेम्स हॉलिंगसेड की जो बैक है वो उतनी डेंस नहीं है, वो उतनी थ्री डी नहीं है, आपको पता लगेगा वो बैक लेट स्प्रेड करेंगे, लेकिन यहाँ पर ये इस तरीके से झुक रहे हैं और ये इनके इस पोज को बेहतर बना दे रहा है। वहीं अगर हम देखेंगे रेफेल की बैक में मास ज़्यादा नहीं है, डेप्थ नहीं दिखेगी और लेग्स में भी मास ज़्यादा नहीं दिख रहा, तो वो सबसे ज़्यादा हल्के हैं इन चारों कॉम्पिटिटर्स में। तो मैं अगर यहाँ पर एक बॉडी बिल्डर को पिक करूँ, मेरे हिसाब से रीगन ग्राइम्स, परफेक्ट बैक उनकी है, कंप्लीट बैक उनकी ऊपर से नीचे तक आ रही है, उस कंप्लीटनेस उस थिकनेस को अगर देखा जाता है बॉडी बिल्डिंग शो में तो मेरे हिसाब से रीगन ग्राइम्स। बाकी ल्यूकास की बैक में थिकनेस बहुत अच्छी आपको दिखेगी, ग्लूट्स भी अच्छे, बट वो ठीक से पोज को हिट नहीं कर रहे, नहीं तो वो शो को भी जीत जाते इस पोज को जीतने के साथ साथ, और ये बात मुझे लगती है। लेकिन खैर जो भी है, इसके अंदर मैं नंबर वन पे रखना चाहूँगा रीगन ग्राइम्स को, उनकी बैक और उनके हैमस्ट्रिंग्स को देखते हुए। सेकंड पर जेम्स हॉलिंगसेड को और थर्ड पर ल्यूकास और डेफिनेटली फोर्थ पर फिर रेफेल रहेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पोज की तरफ हम चलते हैं और यहाँ पर हम देखेंगे बैक लेट स्प्रेड में जो जेम्स है उनकी बैक की जो थिकनेस है वो कितनी कम है, वो हमें इस पोज से पता लग जाएगी। और सबसे ज़्यादा जो थिकनेस है वो रीगन के पास है। लेकिन अब <laughs> वही वाली बात है कि रीगन इतने लेट ये पोजेस को जो जीत रहे हैं ना, ऑलरेडी ये भी होता है कि जजेस ये मन बना लेते हैं कि यार ये वाला बॉडी बिल्डर हमें ज़्यादा शुरू से अच्छा लग रहा है, लाइक जेम्स ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं या फिर रेफेल। अब इसके अंदर आप देखोगे कि रेफेल की बैक सबसे ज़्यादा स्मूथ आपको नज़र आएगी और इसमें जेम्स सरप्राइजिंगली अच्छे तरीके से पोज करते हुए नजर आ रहे हैं इन चारों बॉडी बिल्डर्स में। हालांकि उनकी बैक नीचे से बहुत फ्लैट है, मैंने बताया मास नहीं है, लेकिन उनका ट्रैप्स के साथ में जो एक शोल्डर का कॉम्बिनेशन बन रहा है ना, वो सबसे ज़्यादा अनोखा है इन चारों ही एथलीट्स में। वहीं अगर हम बात करें इनके साथ में खड़े हुए ल्यूकास की, उनके पास ट्रैप्स नहीं है, और ये चीज़ सबसे ज़्यादा एक जो सीधे शोल्डर्स आते हैं ना, जिस तरह काई ग्रीन के भी आते हैं, काई ग्रीन के पास में भी ट्रैप्स नहीं है, तो वो एकदम सीधे सपाट आते हैं वो शोल्डर। और जिसके पास अच्छे ट्रैप्स डेवलपमेंट जिसकी होगी उसके शोल्डर्स इसी तरह से दिखेंगे जैसे कि यहाँ पर जेम्स के दिख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में। तो इस पोज में आप ये भी देखोगे कि जेम्स की बैक में आपको ज़्यादा ड्राइनेस दिखेगी और ज़्यादा हार्ड लग रहे हैं, वो हालांकि पूरे शो में ही दिख रहे हैं ऐसा। और वहीं जो रीगन है उनकी बैक ज़्यादा डेवलपमेंट अच्छा है, लेकिन वो ये है कि सॉफ्टनेस है। तो यहाँ पर दोनों ही इस पोज को अलग अलग तरह से जीत सकते हैं, कोई भी इसमें विनर हो सकता है। बट वो ये है कि जजेस ने अगर यहाँ पर सोचा हो कि अब यार लगातार एक जो मोमेंटम अच्छा बना हुआ है वो जेम्स का बना हुआ है, तो वो जेम्स को ही वाला पोज दे देंगे। बाकी मुझे ये वाला पोज ज़्यादा अच्छा लग रहा है जेम्स का, हालांकि बैक में लोअर बैक शैलो है, लेकिन फिर भी एक ड्राइनेस ज़्यादा उनके अंदर अच्छी है और ट्रैप्स का जो कॉम्बिनेशन शोल्डर के साथ बन रहा है वो चीज़ मुझे ज़्यादा इनकी अट्रैक्टिव लग रही है। बाकी रीगन भी जीते तो कोई गलत नहीं है। यहाँ पर अगर बात करी जाए साइड ट्राइसेप की, साइड ट्राइसेप में रीगन बहुत अच्छे से इसको हिट करते हुए नज़र आ रहे हैं। अगेन जो रेफेल है, रेफेल का भी पोज अच्छा है, जेम्स का ये पोज बहुत अच्छा है, क्योंकि जेम्स के ट्राइसेप्स में मास सबसे ज़्यादा है अगर आप गौर से देखो। लेकिन पर्सनली मुझे जो इसमें अच्छी चॉइस लग रही है वो ओवरऑल अगर फिजिक को देखा जाए तो रेफेल ब्रैंडियो सबसे बेहतर लग रहा है। एब्डोमिनल्स का सेक्शन और लेग्स में क्रॉस स्ट्राइशन है। जेम्स के पास वहीं फाइबर नहीं है उनकी फिजिक में, लेकिन मुझे लग रहा है क्योंकि जजेस ने यहाँ पर सबसे ज़्यादा मास को ही प्रायोरिटी दी है और इसीलिए आप देखो इन्होंने स्विच कर दिया, जेम्स हॉलिंगसेड को बीच में लिया, यानी कि उनको जेम्स का पोज ज़्यादा पसंद आया। तो मेरा पर्सनल ओपिनियन इसमें अलग रहेगा, रेफेल नंबर वन पे, सेकंड पर रीगन ग्राइम्स, वो भी बहुत बढ़िया तरीके से हिट कर रहे हैं, थर्ड पर जेम्स और फोर्थ पर फिर ल्यूकास। तो अब इसमें आते हैं हम लोग एब्डोमिनल्स एंड थाई के ऊपर, और मेरे हिसाब से रीगन सबको मार रहे हैं। आ, इतना ज़्यादा इंप्रेसिव ही लगेंगे ये मैंने नहीं सोचा था। और सही में मैंने बताया रीगन की कंडीशनिंग बहुत बेहतर है पिछले वाले कुछ शोज़ से, और इसमें रीगन ने एक्चुअली में सबको धूल चटा दी जिसको कहते हैं, ख़ास तौर से जेम्स हॉलिंगसेड जो शो के विनर रहे। यहाँ पर रेफेल ब्रैंडे उसके बाद सेकंड नंबर पे हैं जो कि सबसे अच्छा ये पोज हिट कर रहे हैं। एक नज़र डालते हैं चारों की प्री जजिंग के एब्डोमिनल्स एंड थाई पोज में, क्योंकि उसमें जेम्स ज़्यादा बेहतर थे, ज़्यादा फूले हुए थे। ये देखो ये रेफेल ने क्या करा, एकदम आउटर स्वीप कैसा बड़ा एकदम दिखाई दे रहा है, स्ट्राइटेड। एक बार दोबारा देखना बनता है इस शॉट को तो ये ये वाली चीज़। अच्छा आखिरी बार एक बार और देखा जाए तो।
अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है।
<laughs> तो इसके अंदर एक्चुअली अगर आप देखोगे तो आपको पता लगेगा कि ये शॉट बहुत ही बढ़िया कर रहे थे ये दोनों एथलीट्स, और साथ ही साथ रेफेल इसमें वैक्यूम कर रहे हैं, मतलब क्या प्योर क्लासिक फिजिक है। जेम्स के एप्स भी इसमें बहुत अच्छे से पॉप कर रहे थे, लेग्स में क्रॉस स्ट्राइशंस भी दिख रहे थे, चेस्ट भी एक्चुअली फाइबर वाली ज़्यादा थी। कहने का मतलब ये मुझे ऐसा लगा कि प्री जजिंग में ज़्यादा राउंडेड थे, ज़्यादा फुल थे as compare to finals. So finally अब कंक्लूजन पर आते हैं। जेम्स हॉलिंगसेड की अगर बात करी जाए तो वो शो को जीत गए, उन्होंने अपनी पीक हिट करी और बहुत ज़्यादा चांसेस नहीं थे उनके कि इस शो को वो जीत पाते, क्योंकि रीगन ग्राइम्स ऑलरेडी उनको हरा चुके हैं पिछले एक साल पहले वाले शो में। और एक तरह से तीनों एथलीट्स इनके ऊपर के एथलीट्स हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है अपने आप में कि जेम्स ने इस वाले शो को जीता पीक हिट करते हुए। हर चीज़ बहुत परफेक्ट लग रही थी, जिस तरह उन्होंने एंट्री करी, जिस तरह उन्होंने प्रेजेंटेशन दी, क्योंकि मुझे लगता है अगर आप परफेक्टली पीक करते हो और आपका एक माइंड सेट सही होता है ना, तो हर चीज़ अपने आप ऑन द वे सही हो जाती है, शो के दौरान भी और शो से पहले भी। और वही चीज़ हॉलिंगसेड के साथ में हुई है, नहीं तो ये पॉसिबल नहीं होता कि हॉलिंगसेड इसमें रीगन ग्राइम्स को एक तरह से पूरी टक्कर दे रहे हैं बैक डबल बाइसेप में, और आर्ग्यूबली आप बोल सकते हो हॉलिंगसेड ज़्यादा बेहतर लग रहे हैं।
हर चीज़ एकदम परफेक्टली उनकी तरह से, उनकी तरफ से जा रही है। तो ये पूरा का पूरा इसलिए शो हुआ। हालांकि रीगन ग्राइम्स ने पिछले साल हॉलिंगसेट को हराया था रोमानिया प्रो के अंदर। राफेल ब्रांडो हमें मालूम है रीगन ग्राइम्स से ऊपर के एथलीट है और उनसे भी ऊपर आते हैं फाइनली ल्यूकास, जिन्होंने प्रो शोज जीते हुए हैं दो तीन। तो इसका मतलब नंबर वन पे तो ल्यूकास ऑस्लादिल को जीतना चाहिए था कायदे से, और उसके बाद में राफेल ब्रांडो, यही ऐसा कुछ मैंने प्रिडिक्ट करा था और ये दोनों आ भी गए टॉप थ्री के अंदर। और हॉलिंगसेट बिल्कुल एक आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट निकल करके आए हैं और एकदम से यहाँ पर एंट्री मारी और सबको हरा डाला। तो शो बहुत क्लोज था यहाँ पर, मैं बोलूँगा ऐसा नहीं है कि बहुत डोमिनेंट विनर रहे हैं, तीनों में से कोई भी हो सकता था। राफेल जीतते तो गलत नहीं था, हॉलिंगसेट जीते तो गलत नहीं है, और अगर ल्यूकास जीतते तब भी मैं इसको रॉन्ग नहीं बोल सकता था, बिकॉज तीनों एथलीट्स कहीं ना कहीं जीत रहे हैं, कोई कहीं ना कहीं हार रहा है, लैकिंग पॉइंट्स तीनों में ही हैं। फिलहाल ये तीनों ही इस वक्त क्वालिफाई कर गए हैं ओलंपिया के लिए, लेकिन रीगन अटक गए और लटक गए। रीगन ग्राइम को अभी टाइम देना पड़ेगा यार अपने आप को, ताकि बॉडी में एक हार्डनेस, एक डेंसिटी डेवलप हो। वो दोनों चीज़ें लैक करते हैं और ख़ास तौर से मास फ्रंट बॉडी में वो लैक करते हैं। तो ये आने वाला टाइम बताएगा रीगन कैसे खुद को निकाल के लाते हैं, और एक ही जगह पर रहें तो बेहतर है, बार बार स्विच करते रहेंगे इधर से उधर तो फिर बॉडी भी कंफ्यूज हो जाएगी। तो यहाँ पर ये पूरा का पूरा शो हो गया। लेकिन जैसे कि हम देख रहे हैं पिछले कुछ शोज से हर शो में एक सरप्राइज पैकेज ज़रूर निकल करके आता है। ड्वेन वॉकर को हमने देखा, उसके बाद एक और शो में हमने एक नए एथलीट को देखा, इसमें भी ऐसा कुछ था, एक एथलीट निकल करके आए पता नहीं कहाँ से, वैसे मुझे पता है ऑक्सीजन से, मार्क हेक्टर नाम है इनका, और इनका प्रो डेब्यू था ये। और भाई क्या जेनेटिक्स है, क्या जेनेटिक्स है, क्या चेस्ट है, क्या शोल्डर्स हैं, मतलब फ्रेम देखो आप। इनसे जो जेम्स हॉलिंगसेट है उनसे वो शो के विनर बने, लेकिन उनसे कितना वाइड फ्रेम है, वेस्ट कितनी स्मॉल है, सेपरेशन कितना ज़्यादा डीप है। बस ये है कि अभी नए नए आए हैं, लेग्स उतने बड़े नहीं है, वही ड्वेन वॉकर की तरह लेग्स की कहानी इनकी भी वही है कि छोटे स्मॉल लेग्स है। लेकिन भाई ये देखो जब पोज कर रहे हैं, क्या चेस्ट निकल रही है, फूल रही है एकदम, और फाइबर ही फाइबर, बाइसेप्स अलग से पता नहीं क्या साइज आ रहा है इनके अंदर जा रहा है, क्या खा के उतर रहे हैं ये लोग स्टेज पे जो इस तरह से दिख रहे हैं। और आज से दो तीन साल बाद मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये लोग जैसे ड्वेन वॉकर जैसे एथलीट्स या ये लोग हो गए, जब ये ठीक अपना फ्रेम डेवलप कर लेंगे, इनफैक्ट पैट्रिक मोर भी जब ये ठीक ठाक अपना फ्रेम डेवलप कर लेंगे, राउंडनेस अचीव कर लेंगे, मास एक हो जाएगा, तो इन लोगों का फिर राज चलना चाहिए मेंस बॉडी बिल्डिंग में। क्योंकि देखो, देखो यार सीधी सी बात है, फिल हीथ पुराने हो जाएंगे शायद तब तक चले ही जाएँ, डेक्स्टर जैक्सन इसी साल जा रहे हैं, रोली विंकलर, विलियम बोनैक, ये लोग फिर उस लेवल पे शायद ना रहे। दो साल बाद बॉडी बिल्डिंग कितनी बदल जाएगी क्या मालूम। और सब नए नए जेनेटिक्स वाले एथलीट्स आते जा रहे हैं, यंग एथलीट्स आ रहे हैं, यंग मसल्स हैं। ये बहुत ज़बरदस्त फिर इस कंपटीशन को और मिस्टर ओलंपिया को एक्चुअली प्योर जेनेटिक गेम बना देंगे। मतलब सिर्फ ज़रूरत है मास ऐड करने की, डेंसिटी ऐड करने की। ये देखो बैक डबल बाइसेप पोज। तो सही में ऐसे एथलीट्स को देख करके एक्साइटमेंट लेवल एकदम बढ़ रहा है। और ऐसे एथलीट्स अगर हार्ड वर्क करने लग जाएं, जो जाहिर है ये लोग कर ही रहे होंगे इस वक्त पे, एक नया एरा, सही बता रहा हूँ, ट्रूली एक नया एरा तब से ही फिर शुरू होगा। पर मैं एक बात ज़रूर इसमें डालना चाहता हूँ आप लोगों के दिमाग में, सबसे ज़्यादा जो बुरी चीज़ कर रहे हैं ना जजेस, वो इन्हीं के साथ कर रहे हैं। इन एथलीट्स को जजेस कहीं रैंक ही नहीं करना चाहते, अब ऐसा लगने लग गया। और इस वक्त इनको मिली है सेवन्थ प्लेसिंग। तो ऐसा लगता है कभी कभार यार जजेस ना इन नए एथलीट्स के साथ में कुछ नाइंसाफ़ी सी कर रहे हैं।
पर्सनली अभी ये सैमसन दौदा इस वाली फ़ोटो में। मुझे सैमसन से ज़्यादा अच्छी फिजिक इनकी लगी हेक्टर की। हालाँकि प्रॉब्लम ये है कि सैमसन अपर बॉडी में तो उतने ज़्यादा बड़े नहीं है, ना उनके पास में वो हार्डनेस है जो कि हेक्टर के पास है, लेकिन ओवरऑल बैलेंस उनकी फिजिक में ज़्यादा है। शायद इस वाली चीज़ को क्योंकि देखा ही जाता है बॉडी बिल्डिंग में तो उस वजह से उनको फिफ्थ प्लेसिंग मिली और हेक्टर को उन्होंने सेवन्थ पे डाल दिया। तो वो आर्ग्यूमेंट आप कर सकते हो कि किसी के लेग्स कम है, किसी की अपर बॉडी कम है। फ़िलहाल ये पूरा शो ख़त्म हो गया और SERGI CONSTANCE की हालत कुछ ऐसी हुई कि वो पोस्ट भी नहीं डाल पाए अपने इंस्टाग्राम पे, लोगों को पता भी नहीं उन्होंने कम्पीट भी करा है, क्योंकि उनका नाम जब मैंने देखा लिस्ट में तो फोर्टीन नंबर पर आया है और फोटोज़ नहीं डाली इन्होंने एनपीसी वालों ने, लेकिन एक वीडियो मुझे मिल गई जिससे कि कम से कम इतना तो ज़रूर पता लग रहा है कि बिना लेग्स के आ गई स्टेज पर और बैक डेवलपमेंट भी इनके पास में अच्छा नहीं है। तो लेग्स और बैक नहीं होंगे तो क्लासिक फिजिक में कम्पीट नहीं, बल्कि किसी भी डिवीजन में कम्पीट नहीं किया जा सकता, अब तो मेंस फिजिक में भी लेग्स चाहिए होते हैं, तो इसलिए इनको यहाँ पर फोर्टीन प्लेसिंग मिली और यही अपडेट था इनके ऊपर और बहुत ज़्यादा अब इसमें कोई एक्साइटमेंट नहीं बची इनको लेकर के। लेकिन रुको भाई, अभी एक और सोशल मीडिया सेलिब्रिटी बचे हुए हैं इसमें, TAVI CASTRO. तो मैं एक्चुअली मैं उनको नहीं फॉलो करता हूँ तो मुझे नहीं मालूम, क्योंकि इंस्टाग्राम सेलिब्रिटीज़ को मैं नहीं फॉलो करता, लेकिन आ, मुझे पता लगा कि उन्होंने कम्पीट करा और हाँ वो एक एमेच्योर एथलीट हैं, क्लासिक फिजिक में उन्होंने खेला और अपनी एक डिवीज़न में, मतलब क्लासिक फिजिक में भी कैटेगरी होती है, जब आप एमेच्योर डिवीज़न में खेलते हो तो उसमें कैटेगरी सी उनकी थी, तो सी कैटेगरी में भी थर्ड क्लास प्लेसिंग लाए हैं वो। और इन्होंने बताया कि वहाँ पर इनके पोजिंग रूटीन को भी जज नहीं किया गया, इनकी प्रेजेंटेशन को जज नहीं किया गया और पता नहीं इनको ये चीज़ कहाँ से पता लग गया, कैसे हुआ, मुझे नहीं मालूम। और इस वजह से इन्होंने कहा कि अब मैं कंपटीशन में वापस नहीं खेलूँगा, इतने दिनों बाद मैं वापस से आया लेकिन अब मैं नहीं खेलूँगा। तो ये इनका डिसीजन था। उसके ठीक नीचे संग्राम चौगले का भी एक्चुअली मैंने कमेंट पढ़ा है, उन्होंने भी कमेंट किया है कि इसी कारण से उन्होंने भी खेलना छोड़ दिया है और इसीलिए वो सिर्फ अपने वर्कआउट पे और अपने पर्सनल गोल, अपने बिजनेस पे ध्यान देते हैं। और TAVI CASTRO ने भी इनको यही बोला, exactly the bigger era and bigger picture. तो इसका मतलब इनको काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट मिली शो से खेल करके। बाकी जब मैंने इनकी फ़िज़ीक देखी तो आ, मुझे पता लगा कि उतनी अच्छी नहीं थी, देखो सही बताऊँ तो, लेकिन इन्होंने इस एंगल से डाली है, इसी वजह से तो सोशल मीडिया सेलिब्रिटी कहलाते हैं। तो पर्टिकुलरली इनकी फिजिक देखने के बाद मुझे नहीं लगा उसमें कुछ खास चीज़ है, क्योंकि यार देखो सोशल मीडिया पे चमकना अलग चीज़ है, स्टेज पर खेलना प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर्स या एमेच्योर के बीच में खेलना भी बहुत बड़ी बात होती है। खैर इनको ये लगा या, या फिर इनके साथ ये हुआ कि इनका आ, इनके पोजिंग रूटीन को भी जज नहीं किया गया और प्रॉपरली इनको वहाँ पर जजिंग सिस्टम में फॉल्ट लगा। तो मैं तो मानता हूँ बिल्कुल चीटिंग होती है, आ, जो एमेच्योर शोज़ में कुछ भी हो सकता है, कहीं पर भी, बहुत जगह पे होता है, इंडिया में कितना होता है, लेकिन आ, वो चीज़ अगर कम्पीट करने की या रुकने की वजह बन जाए एक बार होते ही, तो वो चीज़ I think फिर दूर ही रहना चाहिए कंपटीशन से, क्योंकि चीटिंग तो होती है और बार बार होती है, कितने एथलीट्स फेस करते हैं, लेकिन नहीं उनको करना है कम्पीट तो वो करते ही हैं बार बार। ये नहीं कि एक बार चीटिंग हो गई और वो अलग बैठ जाते हैं, रोते हैं, परेशान होते हैं, नर्वस होते हैं, लेकिन फिर खेलते हैं। तो मैं बिल्कुल मानता हूँ कि चीटिंग हुई होगी और ये बहुत अच्छा कि उन्होंने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई, उठानी चाहिए, ये बिल्कुल सही चीज़ कर रहे हैं। लेकिन हाँ, जब तक, जहाँ तक कंपटीशन खेलने की बात है तो एक सोशल मीडिया सेलिब्रिटी और एक प्रोफेशनल एथलीट में यही अंतर होता है, वो खेलता रहता है, चीटिंग की वजह से रुकता नहीं है। जो सोशल मीडिया सेलिब्रिटी है वो मुश्किल से एक कॉम्पिटिशन खेलता है, उसमें भी चीटिंग हो सकती है और वो फिर इस तरीके से डिसअपॉइंट हो सकता है। और इनको असल में खेलना चाहिए भी नहीं प्रोफेशनल स्टेज पर।
तू जा तू वापस जा।
मैं भाई बहुत बहुत नहीं भाई बहुत बड़ा अमाउंट है ना भाई।
नहीं ये स्कीम तेरे लिए है ही नहीं तू जा तू जा।
अरे अमाउंट की बात मैंने।
नहीं देखो सीरियसली विद ड्यू रिस्पेक्ट बोल रहा हूँ, इनको कंपटीशन खेलने से ज़्यादा ध्यान देना चाहिए अपने ब्रांड को बिल्ड करने में, जिसके लिए जाने भी जाते हैं और जिसकी वजह से बने हैं, सबसे बड़ी बात। वहीं जो प्रोफेशनल एथलीट है उसका काम कम्पीट करने का है प्रोफेशनल लेवल पे, जो कि एक हाई क्लास, जो कि सबसे बड़ा लेवल होता है। तो उसका इनसे कंपैरिजन अगर ये उसमें घुसेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी, या तो पर्टिकुलरली बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से आप चलो और टाइम दो, तब जाके एथलीट तैयार कर पाता है उस बॉडी को, या फिर आप सोशल मीडिया पे ध्यान लगाओ। तो वो चीज़ आई थिंक दोनों अलग अलग है और अलग अलग ही रहे तो ज़्यादा बेहतर है। जैसे कि हमने देखा कि SERGI CONSTANCE भी कुछ अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, जबकि वो तो प्रो बन चुके हैं। लेकिन जहाँ तक चीटिंग होने का सवाल है, ये पूरी तरह से गलत है और इसके खिलाफ आवाज़ उठानी ही चाहिए। ये इन्होंने बहुत सही चीज़ करी है और सब एथलीट्स को एक्चुअली मिल करके चीटिंग के खिलाफ या पॉलिटिक्स के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए, जो कि एमेच्योर शोज़ में होता है। पर अक्सर डर जाते हैं लोग या कहते हैं छोड़ो यार, हम अगली बार क्या किसी को बोले, अगली बार नेक्स्ट कंपटीशन में खेल लेंगे। फ़िलहाल ये कंपटीशन ख़त्म हो गया और CHICAGO PRO की अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी। आजकल में सब हो जाएगा इसके अंदर और मैं जल्दी से जल्दी देखो कोशिश करूँगा उस पर वीडियो बनाने की, क्योंकि कंपटीशन बहुत एक्साइटिंग है और बहुत सारे उसमें एथलीट्स खेलने वाले हैं। देखते हैं यार, फोटोज़ आ जाती है तो अच्छी बात है, नहीं तो एक वीडियो कम से कम मैं जो रिजल्ट्स की है वो बहुत जल्दी से जल्दी बना दूंगा और उसके बाद में हम रिव्यू या फिर ये ब्रेक डाउन जो करते हैं ये आराम से बैठ करके करेंगे जब क्लियर फोटोज़ या वीडियोज़ अवेलेबल होंगी। तो अभी के लिए तो इस वाली वीडियो में इतना ही था। CHICAGO PRO की वीडियो में हम लोग बात करते हैं, तब तक के लिए दोस्तों स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।